Hello, good morning, my all dear students. Today we will discuss about comparing quantities exercise 8.3. तो जो आज का हमारा टॉपिक है कंपेयरिंग क्वांटिटीज़ है और क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है calculate the amount and the compound interest on. हमें यहाँ पे टोटल अमाउंट भी कैलकुलेट करना है और कंपाउंड इंटरेस्ट भी निकालना है। और जो डेटा दिया गया है प्रिंसिपल वैल्यू यहाँ पे आपको टेन थाउज़ेंड एट हंड्रेड दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है और रेट ऑफ़ इंटरेस्ट दिया हुआ है और हमें कंप्यूट करना है एनुअली, ठीक है। तो अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले हमें फार्मूले का प्रयोग करना पड़ेगा। और जो फार्मूला है हम लोग जानते हैं कि अमाउंट इज इक्वल टू होता है हमारा P in bracket one plus rate of interest upon में हंड्रेड के पावर होल पावर एन। ये हमारा ये हमारा जो है फार्मूला है। तो इस फार्मूले का हम प्रयोग कर लेंगे। यहाँ पे अमाउंट के अमाउंट हमें कैलकुलेट करना था, प्रिंसिपल वैल्यू दिया है, प्रिंसिपल वैल्यू के स्थान पे ये टेन थाउज़ेंड एट हंड्रेड हमें पुट करना है और एन के स्थान पे हमें टाइम दिया हुआ है थ्री इयर्स, इसको मुझे पुट करना है। और रेट ऑफ़ इंटरेस्ट यहाँ पे हमारा दिया है ट्वेल्व एंड हाफ़ परसेंट, इसका मतलब ट्वेंटी फाइव अपान में टू परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो इस फार्मूले का प्रयोग करके हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, देखेंगे किस तरीके से इसमें सॉल्व किया गया है। तो यहाँ पे आपको देखा देखिए जो फार्मूला मैंने बताया है वो फार्मूले का यहाँ पे प्रयोग हुआ है। यहाँ पे इसमें वैल्यू रख दी गई है टेन थाउज़ेंड एट हंड्रेड और यहाँ पे in bracket one plus rate of interest हमने बताया था ट्वेंटी फाइव अपान में टू परसेंट होगा, जो कि यहाँ पे निकाला गया है सिंप्लीफाई करके। तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव और अपान में हंड्रेड होता है तो इंटू टू मतलब टू हंड्रेड हो जाएगा। और जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा वन हंड्रेड, तो यहाँ पे वन अपान में टू इंटू फोर हो जाएगा। और पावर थ्री, क्योंकि हमारे पास टाइमिंग थ्री इयर्स था। अब इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा हमारे पास टू फोर ज़ा एट, तो हो जाएगा one plus one by eight के होल पावर थ्री। और हम इसे जब सॉल्व करेंगे एट वन जा एट, एट में जब हम वन ऐड करेंगे नाइन हो जाएगा, तो नाइन बाई एट हो जाएगा। और पावर थ्री था, इस वजह से हमें इसे तीन बार एक्सप्रेशन करना पड़ेगा, nine by eight into nine by eight into nine by eight. इसके बाद जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो देखेंगे क्या मिलेगा हमको। यहाँ से एट से हम डिवाइड जब इसको करेंगे तो ये पूरा पूरा डिविजिबल होगा, एट वन जा एट और रिमेन्स हुआ टू, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और बचा फोर, एट फाइव जा फोर्टी और उसके बाद वन ज़ीरो। तो अब हम क्या करेंगे, वन एट कैंसिल हो गया, अब इसको एट को हम टू से डिविजिबल करेंगे, फोर टाइम्स में ये हो जाएगा। और इसे जब हम काटेंगे, कैंसिल करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन और टू फाइव जा टेन, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव हो जाएगा। और जब इनका हम मल्टीप्लाई करेंगे नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन नाइन जा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, तो इसमें जब हम सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई करके और हम इसमें डिवाइड कर देंगे कितने से, हमारे पास कुछ बचा हुआ है अपान में एट फोर या थर्टी टू, जब इससे हम डिवाइड कर देंगे तो जो फाइनली हमारा आंसर बनेगा वो fifteen thousand three hundred seventy seven point three four हो जाएगा। ये हमारा फाइनली आंसर हो जाएगा। और जब हमें कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना होगा तो हम जानते हैं अमाउंट माइनस प्रिंसिपल होता है, तो अमाउंट हमारे पास आ, ये अमाउंट हमारे पास कितना है, यहाँ पे आ, आपको उल्टा कर दिया गया है, यहाँ पे सोल्यूशन ऐसे नहीं होगा, आपको इसमें से इसको घटाना है, मतलब इसमें से इसको माइनस करना है। Fifteen thousand three hundred seventy seven point three four में से टेन थाउजेंड एट हंड्रेड को फाइंड माइनस करना है, तो आपका रिजल्ट आपका आ जाएगा four thousand five hundred seventy seven point three four. तो यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोग इसको जो है कर लीजिएगा। आपको अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस करना है, फार्मूला यहाँ पे सही लिखा गया है लेकिन यहाँ पे सोल्यूशन गलत किया गया है। तो आपको क्या करना है कि fifteen thousand three hundred seventy seven point three four में से टेन थाउजेंड एट हंड्रेड माइनस कर देना है, जो आएगा आपका वो आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, सेम सिमिलरली जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर बी है, सिमिलरली एज ए फर्स्ट की तरह है, फर्स्ट के फर्स्ट ए की तरह है, तो इसको आप लोग कर लेंगे। और थर्ड भी हो जाएगा, सी सी भी हो जाएगा, क्योंकि वो भी हमें एनुअली उसी फार्मूले पे उसी तरीके से उसे सॉल्व करना है। अब हम बात करेंगे, हमारे पास डी है, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में बोला गया है इसे कंप्यूट करना है हाफ ईयरली। तो जब हमें हाफ ईयरली कंप्यूट करना है तो यहाँ पे हमें एक प्रोसीजर को फॉलो करना होगा। और प्रोसीजर क्या है कि हमें जो टाइम होता है उसे फ्रैक्शनल पार्ट में नहीं रखना होता है, उसे हमें ईयरली ही दिखाना होता है। तो इसके लिए हम कैसे कर सकते हैं, इसके लिए हम इसे कर सकते हैं जैसे हमारे पास टाइम को अगर मैं ट्वाइस कर दूं और रेट ऑफ इंटरेस्ट को हम हाफ कर दें तो ये हमारा उसी फार्मूले को फॉलो करके हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे हमारे पास टाइम यहाँ पे दिया हुआ है, वन ईयर दिया हुआ है और rate of interest nine percent per annum दिया हुआ है, हमें हाफ ईयरली कंप्यूट करना है। तो टाइम को टू कर देंगे और रेट ऑफ इंटरेस्ट को फोर पॉइंट फाइव कर देंगे या नाइन बाई टू कर देंगे और ये आसानी से सॉल्व हो जाएगा। देखिए सॉल्व करके देखते हैं इसको।
देखिए वही प्रोसीजर को यहाँ फॉलो किया गया है जो मैंने आपको अभी भी बताया। तो यहाँ पे हमारे पास जो है वही फार्मूला अप्लाई होगा यहाँ पे, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट को आधा कर दिया गया है और हम जानते हैं वन ईयर में टू हाफ ईयर होता है, इसलिए पावर में यहाँ टू हो गया है। अब इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा eight thousand one plus nine upon में टू हंड्रेड हो जाएगा। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे two hundred two hundred one जा टू हंड्रेड और plus nine is equal to two hundred nine, power two था इसलिए यहाँ पे टू टाइम्स उसका मल्टीप्लाई कर दिया गया। अब यहाँ से हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल हो जाएगा और वन जीरो से मतलब थ्री जीरो से थ्री जीरो कैंसिल हो जाएगा और हम जानते हैं टू टू जा फोर हो जाएगा, तो यहाँ फोर टू जा एट, टू यहाँ बच जाएगा। तो टू हंड्रेड नाइन का टू हंड्रेड नाइन में मल्टीप्लाई करके टू में मल्टीप्लाई कर देंगे, जितना आएगा हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। तो जब डिवाइड करेंगे टू डिजिट पे डेसिमल लग जाएगा, तो आपका ये यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, मतलब आपका जो फाइनली आंसर अमाउंट में आएगा वो eight thousand seven hundred thirty six point two zero आ जाएगा। अब यहाँ पे हम अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर देंगे, यहाँ पे आपका सही किया गया है। तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको rate of interest compound interest निकल जाएगा आपका कंपाउंड इंटरेस्ट। तो ये आपका seven hundred thirty six point two zero आ जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका जो है क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है वो कंप्लीट हुआ, क्योंकि आपका ई जो है उसी तरीके से लग जाएगा जो मैंने अभी सेकंड टाइप आपको बताया हुआ है। ये आपका लास्ट एक्सरसाइज है चैप्टर एट का, और इसके पहले के जो एक्सरसाइज है मैंने वो आप लोगों को वीडियो अपलोड कर दिए हैं एस सी ऐप पे, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। तो क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे, Kamla borrowed twenty six thousand four hundred from a bank to buy a scooter at a rate of fifteen percent per annum compounded yearly. What amount we shall, uh, we see pay at the end of two years and four months to clear the loan. यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि कमला जो है छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये twenty six thousand four hundred rupees एक बैंक से उधार लेती है स्कूटर, एक स्कूटर खरीदने के लिए, और उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है फिफ्टीन परसेंट पर एनम। अब उसे दो साल चार महीने, टू इयर्स और फोर मंथ में कंप्लीट लोन को ख़त्म करने के लिए कितना उसे अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो हम क्या कर लेंगे, इस प्रकार के क्वेश्चन अगर आते हैं तो हमें सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, टू इयर्स के लिए हम अमाउंट कैलकुलेट कर लेंगे, और जो टू इयर्स का अमाउंट होगा वो अगले फोर मंथ के लिए हमारा क्या बन जाएगा, प्रिंसिपल बन जाएगा। तो वहाँ से फोर मंथ के लिए हम आ, सिंपल इंटरेस्ट निकाल लेंगे और उसी प्रिंसिपल में हम ऐड कर देंगे तो हमारा टोटल अमाउंट आ जाएगा। उसी फार्मूले का प्रयोग करके हम इसमें देखेंगे। यहाँ पे दो फार्मूले का प्रयोग होगा, देखते हैं किस तरीके से सॉल्व होता है। आपका वही फार्मूला है जो मैंने अभी भी ऊपर डिस्कस किया था, उसी में आपको रखना है। रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका फिफ्टीन परसेंट पर एनम दिया था, तो वन प्लस फिफ्टीन अपान में हंड्रेड के पावर में टू, मैंने बोला था टू ईयर्स के लिए पहले निकाल लेंगे। तो जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव तो ट्वेंटी जा हंड्रेड, तो थ्री अपान में ट्वेंटी हो जाएगा। अब इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे ट्वेंटी वन या ट्वेंटी, ट्वेंटी में थ्री ऐड करेंगे ट्वेंटी थ्री अपान में ट्वेंटी, और इसका टू टाइम्स मल्टीप्लाई होगा क्योंकि पावर में टू था। अब इसको हम आसानी से इसको सॉल्व कर लेंगे, वन टू जीरो से टू जीरो कैंसिल कर देंगे, ठीक है, और टू टू जा फोर, फोर से अगर इसको हम कैंसिल करेंगे तो मिल जाएगा फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फिर टू बचा तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। और सिक्सटी सिक्स का multiply twenty three into twenty three में करेंगे तो हमें मिल जाएगा कितना, thirty four thousand nine hundred fourteen rupees. तो ये हमारा हो गया अमाउंट दो साल के लिए, लेकिन आपका जो अगले फोर मंथ के लिए प्रिंसिपल की तरह काम करेगा, इसलिए अब हम सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला अप्लाई करेंगे, जो कि simple interest is equal to होता है पी मतलब principal amount into rate of interest upon में हंड्रेड, सॉरी यहाँ पे आपका हंड्रेड नहीं होगा, पी आर टी होता है, मतलब टाइम होता है, तो ये टाइम हो गया अपान में हंड्रेड। ये फार्मूला अप्लाई होगा, यहाँ से हम सिंपल इंटरेस्ट निकाल लेंगे। तो देखिए आपका सिंपल इंटरेस्ट इसी तरीके से निकला हुआ है, और यहाँ पे देख लीजिए आपका प्रिंसिपल वैल्यू आपकी थी इतना हो गया था, तो प्रिंसिपल वैल्यू हो गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका इतना हो गया है, ठीक है। और जो हमारे पास टाइम था वो फोर मंथ था, अगर उसको ईयर में कन्वर्ट करेंगे तो फोर बाई ट्वेल्व हो जाएगा, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो वन बाई थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पे टाइम को यहाँ पे डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दिया गया वन बाई थ्री से। अब इसको जब सॉल्व करेंगे थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव बाई फिफ्टीन, और हम क्या करेंगे फाइव का मल्टीप्लाई इसमें कर देंगे, जितना आएगा टू डिजिट पे डेसिमल लगा देंगे, ये हमारा सिंपल इंटरेस्ट आ जाएगा। और जब फाइनली अमाउंट की बात होगी तो जो मैंने बताया था, अब हमारा प्रिंसिपल अमाउंट ये हो गया है, तो इसमें हम सिंपल इंटरेस्ट को ऐड कर देंगे, तो टोटल उसे after two years and four months इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा, thirty six thousand six hundred fifty nine point seven zero, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हम देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। यहाँ क्वेश्चन नंबर थर्ड है, Habina borrows twelve thousand five hundred per annum rupees per annum for three years.
At the simple interest and Radha borrows the same amount for the same period time period at 10% per annum compounded annually who pay more interest and by how much कितना। मतलब इस क्वेश्चन में कहा गया कि फबीना है जो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये लेती है और तीन साल के लिए और सिंपल सिंपल इंटरेस्ट पे। और राधा जो है वो वो भी बारोज करती है, उधार लेती है उतना ही अमाउंट और उतने ही समय के लिए, लेकिन रेट ऑफ़ इंटरेस्ट इनका टेन परसेंट है, ठीक है, टेन परसेंट है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोग बुक में आप लोग मैच करा लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक ये है कि आपका रेट ऑफ़ इंटरेस्ट फबीना के लिए नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पे आपको बनाना पड़ेगा Fabina borrows rupees twelve thousand five hundred rupees at the rate of at the rate of twelve percent per annum. Question में होगा ट्वेल्व परसेंट पर एनम, जो कि नहीं दिया हुआ है। तो इसको आप लोग यहाँ पे बना लीजिएगा कि Fabina borrows rupees twelve thousand five hundred rupee rupees at the rate of twelve percent per annum for three years. मतलब फबीना जो है आ, आपका जो है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये बारह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से तीन साल के लिए जो है उधार लेती है, वो भी सिंपल इंटरेस्ट के, सिंपल इंटरेस्ट पर, साधारण ब्याज पे। जबकि राधा उतना ही अमाउंट और उतने ही समय के लिए लेकिन टेन परसेंट पर एनम पे जो है लेती है कंपाउंडेड, उसको कंप्यूट करना है एनुअली, कंपाउंडेड एनुअली। मतलब ये हमारा जो है चक्रवृद्धि ब्याज हम कह सकते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज पे लिया गया है। तो दोनों में कौन कितना ज़्यादा पे करती है, तो अब हम सोल्यूशन की तरफ चलते हैं, सोल्यूशन देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे हमारे पास देखिए प्रिंसिपल अमाउंट दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है एट द सिंपल इंटरेस्ट. तो यहाँ पे अमाउंट हम कैलकुलेट कर लेंगे फबीना के लिए। तो सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा, सिंपल इंटरेस्ट निकालें, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट ही तो पूछा है, तो इंटरेस्ट हम निकालेंगे। तो इंटरेस्ट का फार्मूला हम अभी अभी बताया आप लोगों को कि पी आर टी अपान में hundred, where as P is the principal of the principal value and rate of interest is equal to R and T is equal to time. तो हम वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे twelve thousand five hundred into twelve into three upon में हंड्रेड। हम डबल जीरो से यहाँ पे डबल जीरो को कैंसिल कर देंगे और सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे, हम हमें मिल जाएगा फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे जो इनका सिंपल इंटरेस्ट हो गया फबीना के लिए इतना फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ आ गया। अब अमाउंट की बात करें राधा के लिए, आप यहाँ पे अमाउंट निकाला गया, बाद में आपको सी आई निकाल दिया गया है, लेकिन आप यहाँ पे डायरेक्टली सी आई भी निकाल सकते थे, क्योंकि सी आई का फॉर्मूला आप अप्लाई कर देते और डायरेक्ट आपको सी आई मिल जाता। लेकिन यहाँ पे आपको अमाउंट से निकाला गया, तो देख लेते हैं हम अमाउंट के ज़रिए कैसे सॉल्व होगा।
P in bracket one plus rate of interest upon में हंड्रेड के पावर एन। यहाँ पे वैल्यू हमारे पास वही है जो हमारा प्रिंसिपल फबीना के लिए था, वही हमारा राधा के लिए हो जाएगा, लेकिन केवल यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो कम है, टेन परसेंट पर एनम है। तो यहाँ पे अब इसको सॉल्व किया जाएगा, वन जीरो से वन जीरो कैंसिल कर दिया जाएगा तो टेन वन टेन वन इलेवन हो जाएगा। तो इलेवन अपान में टेन के whole power three three times हो जाएगा। अब यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो को कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। अब कुछ नहीं किया गया। अब जब इलेवन का multiply three times eleven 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 में होगा तो थर्टीन हंड्रेड थर्टी वन मिलेगा और थर्टीन हंड्रेड थर्टी वन में वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई किया जाएगा तो आपको इतना फाइनली मिलेगा। और जब टेन से डिवाइड कर देंगे तो आपका एक डिजिट पे यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, मतलब आपका जो अमाउंट आ जाएगा वो sixteen thousand three hundred thirty seven point five zero आ गया, ठीक। अब क्या करेंगे, ये हमारा अमाउंट है तो हम सी आई के लिए जानते हैं अमाउंट माइनस प्रिंसिपल होता है, तो यहाँ पे हम सी आई जो हमारे पास है वो निकालने के लिए अमाउंट में से हम प्रिंसिपल वैल्यू को माइनस कर देंगे तो हमको मिलेगा कितना, मिल जाएगा हमको four thousand one hundred thirty seven point five zero इतना मिल गया। तो फबीना ने पेड किया था कितना, forty five hundred rupees, forty five hundred rupees, और जो राधा पे कर रही है वो forty one thousand, forty one thousand sorry four thousand one hundred thirty seven point five zero. इन दोनों को आपस में माइनस कर लेंगे तो इतना आ जाएगा three hundred sixty two point five zero, जो कि फबी, फबीना का है, ज़्यादा इतना ज़्यादा वो पे कर रही है, ठीक है। आपका ये सोल्यूशन हो गया। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। हाँ, तो यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात कर लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है, I borrowed rupees twelve thousand from the Jamshed at the six percent per annum simple interest for two years. मतलब कह रहा है जमशेद ने आई बारोड, मैंने जमशेद से जो है बारह हज़ार रुपये twelve thousand rupees six percent per annum के दर से टू ईयर्स के लिए लिया था। कह रहा है had I borrowed this sum at the six percent per annum compound interest what extra amount would I have to pay. कह रहा है कि यदि मैं इसे छः छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट छः परसेंट ही होता और इसे कंप्यूट करना होता कंपाउंड इंटरेस्ट के ज़रिए तो हमें कितना एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना पड़ता, ठीक है। तो हम पहले सिंपल इंटरेस्ट निकाल लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद जो है हम उनका क्या कर देंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट भी कैलकुलेट कर लेंगे। फिर दोनों में जो है दोनों में डिफरेंस कर लेंगे कि कितना आ रहा है, वही हमें एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हम बात करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो हमारे प्रिंसिपल अमाउंट दिया हुआ था ये ट्वेल्व थाउजेंड है, ठीक, टाइम टू ईयर्स ही दिया था, rate of interest six percent per annum. तो सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेंगे। तो फार्मूला वही अप्लाई करेंगे, twelve thousand into six into two और तो इसे हम डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल कर लेंगे। तो अब मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर और वन जीरो रिमेंस हो जाएगा, तो हमें मिलेगा फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी। अब उसके बाद कह रहा है कि जब यही हमें कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना होता है इसी अमाउंट पे, तो हम क्या करते हैं, अब कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आपको कंपाउंड इंटरेस्ट को हम ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे मैंने बोला था कि डायरेक्टली हम निकाल सकते हैं, तो डायरेक्टली यही है आपका कि अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, अमाउंट का फार्मूला यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, यहाँ पे अप्लाई का किया गया है अमाउंट का फार्मूला, ठीक है। तो अब ये जब फार्मूला आपका अप्लाई किया गया है और माइनस उसमें से प्रिंसिपल कर देंगे तो ये हमारा सी आई हो जाएगा। तो आपका ट्वेल्व थाउजेंड ही है, रेट ऑफ इंटरेस्ट उतना ही है, अपन में हंड्रेड के power two minus twelve thousand. और जब इसे हम सॉल्व करेंगे, टू से ऊपर नीचे कैंसिल कर देंगे तो one plus three by fifty upon में <coughs> सॉरी होल स्क्वायर टू हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व थाउजेंड हो जाएगा। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो यह मिलेगा फिफ्टी थ्री अपान में फिफ्टी, टू टाइम्स इसका मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ट्वेल्व थाउजेंड। तो इसे जब हम सॉल्व करेंगे यहाँ पे <coughs> जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो देखिए वन टू जीरो से टू जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, एक जीरो यहाँ पे बच जाएगा। और जब इसका मल्टीप्लाई हम इसमें करके और इसमें करके ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो आपका मिलेगा result thirteen thousand four hundred eighty three point two zero. अब उसमें से हम ट्वेल्व थाउजेंड को जब माइनस करेंगे तो आपका जो रिजल्ट आ जाएगा one thousand four hundred eighty three point two zero आएगा। और सिंपल इंटरेस्ट के ज़रिए उन्होंने कितना पे किया, कितना देना था, वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी। तो ये अमाउंट, ये जो सी आई है वो हमारे एस आई से ज़्यादा है, तो दोनों का जो डिफरेंट होगा हम दोनों को माइनस कर लेंगे, तो माइनस करेंगे तो आपको मिल जाएगा one thousand four hundred eighty three point two zero minus one thousand four hundred forty. जब दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो फोर्टी थ्री पॉइंट टू जीरो आ जाएगा। तो यदि हम कंपाउंड इंटरेस्ट पे लेते हैं तो हमें तिरालीस रुपये बीस पैसा हमें अधिक पे करना पड़ता। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, Vasudeva invested sixty thousand thousand rupees at interest of twelve percent per annum and compound per annum compounded half yearly, what amount would he get. कह रहा है कि जो वासुदेवा है साठ हज़ार रुपये sixty thousand rupees in invest करता है बारह परसेंट पर एनम की दर से, मतलब ट्वेल्व परसेंट पर एनम की दर से, और हमें इसे कंप्यूट करना है हाफ ईयरली। तो हमें कुछ नहीं करना है, आपको मैंने बताया कि इस टाइप के क्वेश्चन के लिए हम क्या कर देंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट को आधा कर देंगे और टाइम को दूना कर देंगे। यदि हमें सिक्स मंथ के लिए चाहिए तो हमारा टाइम दूना करेंगे, ट्वेल्व मंथ हो जाएगा, ट्वेल्व मतलब वन ईयर हो जाएगा, ठीक।
और वन ईयर हो जाएगा और rate of interest six percent हो जाएगा। तो जैसे मैंने ऊपर आपको सॉल्व किया है उसी तरीके से आपको अब सॉल्व कर देंगे। देखिए यहाँ पर सिक्स हो गया और एन के स्थान पे आपका वन हो गया, तो आपका फाइनली ये अमाउंट आ जाएगा, ठीक। और जब आपका जो वहाँ पे वन ईयर होगा तो वहाँ टाइम हमारा टू लिख देंगे, क्योंकि टू हाफ ईयर हो जाएगा वन ईयर में, और रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका जो है आधा कर देंगे, मतलब सिक्स परसेंट पर एनम कर देंगे। इसको भी सॉल्व करेंगे। जैसे जैसे मैंने ऊपर सॉल्व किया सेम उसी तरह का क्वेश्चन है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, तो इसको आप लोग कर लीजिएगा। अगर बाकी आप लोग को कोई प्रॉब्लम होगी तो आप लोग ऑनलाइन क्लास में डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। अब हम question next question question number six की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आरिफ टुक ए लोन। आरिफ जो है लोन लेता है एट्टी थाउजेंड का फ्रॉम बैंक, मतलब एक बैंक से अस्सी हज़ार रुपये का एक लोन लेता है। If the rate of interest ten percent per annum, यदि बैंक का जो ब्याज है दस परसेंट प्रति वर्ष है, find the difference in amount he would be paying after one and half years if the interest is, है ना। कह रहा है कि यदि इंटरेस्ट कंपाउंड किया जाए एनुअली तो उसे after ten, after one and half year कितना पे करना पड़ेगा, और यदि उसे हाफ ईयरली कंप्यूट कर किया जाए तो वही सेम ड्यूरेशन में कितना पे करना पड़ेगा। एक बार एनुअली कंप्यूट करना है, एक बार हाफ ईयरली करना है, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास कोई प्रॉब्लम नहीं है, फार्मूला हम वही अप्लाई करेंगे अमाउंट के लिए भी। पहले हम क्या करेंगे कि हम वन ईयर का जो है, मतलब यहाँ पे हमारे पास जो दिया हुआ है वन एंड हाफ ईयर, तो इस इसमें से हम वन ईयर के लिए पहले हम निकालें, अमाउंट निकाल लें, उसके बाद फिर हम आ, जो सिक्स मंथ होगा उसके लिए हम क्या करेंगे एस आई से निकाल लेंगे, अमाउंट जो आएगा वो हम प्रिंसिपल मान लेंगे, तो वो हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए फार्मूला वही अप्लाई किया गया है, यहाँ प्रिंसिपल वैल्यू के जगह पे एट्टी थाउजेंड रखेंगे, rate of interest ten percent दिया था, अपन में हंड्रेड पावर वन। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे वन जीरो से वन जीरो कैंसिल हो गया, तो टेन वन या ten one eleven, eleven upon में टेन हो जाएगा, तो वन जीरो से वन जीरो भी कैंसिल हो जाएगा, इलेवन एट या eighty eight, eighty eight thousand उसे पे करना पड़ेगा वन ईयर बाद। तो हमें और छः महीने का और निकालना है, तो अब ये हमारा जो अमाउंट है वो प्रिंसिपल बन जाएगा, हो जाएगा अगले सिक्स मंथ के लिए, चाहे सिक्स मंथ को हम वन बाई टू ईयर कह सकते हैं। तो वही फार्मूला एस आई का हम लगाएंगे, S I is equal to P, P अब हमारे लिए इतना हो गया है, rate of interest ten percent ही है और टाइम वन बाई टू है इंटू हंड्रेड। अब इसको सॉल्व करेंगे, टू जीरो से टू जीरो हमारा जो है कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और टू से हम इसको जो है कैंसिल करेंगे फोर्टी फोर टाइम्स में, तो आपका फोर्टी फोर हंड्रेड आपको पे करना पड़ेगा।
ये अमाउंट सॉरी ये इंटरेस्ट हो गया है, टोटल इंटरेस्ट हो गया है। तो अब हमारे पास जो प्रिंसिपल वैल्यू थी एट्टी एट थाउजेंड रुपीज़ थी और इसमें से फोर्टी फोर हंड्रेड यदि हम ऐड कर दें तो टोटल हमें ninety two thousand four hundred pay करना होगा after one and half year at the rate at the rate of ten percent per annum and time duration is one and half year. मतलब डेढ़ साल के लिए आपको दस प्रतिशत प्रतिवर्ष के दर से आपको टोटल अमाउंट इतना पे करना पड़ेगा लोन क्लियर करने के लिए, ठीक है। अब हम देख लेते हैं यदि हम हाफ ईयरली अगर कंप्यूट करना होता तो हम इसको कैसे सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम जानते हैं वन एंड हाफ ईयर में थ्री हाफ ईयर होते हैं, तो ये हमारा वही रहेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट को मैंने बताया था आधा कर देंगे तो यहाँ फाइव हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो ट्वेंटी हो जाएगा, ट्वेंटी वन अपान में ट्वेंटी हो जाएगा। इसको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर देंगे, एक ही बार में आपको सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से थ्री जीरो है ना, one two three, three zero से थ्री जीरो यहाँ कैंसिल कर देंगे, ठीक है। और टू टू जा फोर, टू जा एट, एट भी कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो हो जाएगा। अब इसका जब मल्टीप्लाई कर देंगे twenty one into twenty one into twenty one, तो आपका आ जाएगा nine thousand two hundred sixty और वन जीरो से इसके आगे वन जीरो आ जाएगा, ठीक। अब यदि दोनों का हम डिफरेंस निकालें तो माइनस कर देंगे आपका, तो आपका टू हंड्रेड टेन रुपीज़ अधिक आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया है। हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन नंबर एट भी आपका उसी तरीके से है, आप सॉल्व कर लेंगे और यदि आपको प्रॉब्लम होगी तो आप लोग हमसे डिस्कस कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। तो find the amount which Ram will get on four thousand nine ninety six rupees if he gave it eighteen months at the rate of twelve and half percent per annum, interest being computed compounded half yearly. यदि इंटरेस्ट आपको हाफ ईयरली कंप्यूट करना है तो यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल अमाउंट दिया हुआ है, तो प्रिंसिपल अमाउंट आपका इतना दिया हुआ है four thousand ninety six and rate of interest इसको दिया, सिंप्लीफाई करेंगे ट्वेंटी फाइव अपान में टू परसेंट पर एनम। तो हाफ ईयरली कंप्यूट करना है तो इसमें हम बोले हैं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट को हम क्या कर देंगे, आधा कर देंगे, मतलब वन बाई टू से और मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव अपान में फोर हो जाएगा। और रेट ऑफ इन जो टाइम हमारे पास है तो वो हमारे पास एटीन मंथ्स है, इसका मतलब वन एंड हाफ ईयर हो जाएगा और इसका जब ट्वाइस करेंगे थ्री ईयर्स हो जाएगा। बस उसी में फार्मूले में हमें पुट करना है और हमें आंसर मिल जाएगा। तो देखिए उसी फार्मूले में हम यहाँ अप्लाई कर देंगे, आप हमारा आंसर हो जाएगा। प्रिंसिपल अमाउंट इतना दिया था, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा हो गया तो ट्वेंटी फाइव अपान में फोर हो गया था और अपान में हंड्रेड के होल पावर थ्री टाइम हमारा थ्री हो गया था क्योंकि हमने उसको ट्वाइस कर दिया था। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे ये फोर टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा हंड्रेड, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन वन जा sixteen one seventeen, seventeen अपान में सिक्सटीन हो जाएगा। और इसको जब हम सॉल्व करेंगे सॉल्व करेंगे तो आपका ये कैंसिल हो जाएगा, सिक्सटीन से ही कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, ठीक है, और एट बच जाएगा, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, और बच गया नाइन, सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स, फिर सिक्सटीन से हम कैंसिल कर देंगे, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, फिर नाइन बच गया, सिक्सटीन नाइन जा सिक्सटीन सिक्स, सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स, तो फिर सिक्सटीन से सिक्सटीन कैंसिल हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, सेवनटीन का मल्टीप्लाई सेवनटीन करेंगे, two hundred eighty nine, two hundred eighty nine का मल्टीप्लाई फिर सेवनटीन में करेंगे, मिलेगा four four thousand nine hundred thirteen rupees. तो ये आपका आंसर हो जाएगा फाइनली, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टेन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे <clears throat> दिया हुआ है the population of a place increase to fifty four thousand in two thousand three at the rate of five percent per annum. कह रहा है कहीं की जनसंख्या, एक स्थान की जनसंख्या बढ़ करके फिफ्टी फोर थाउजेंड हो गई है इन टू थाउजेंड थ्री में, मतलब दो हज़ार तीन में, और जो इंक्रीजिंग रेट है वो कितना है, फाइव परसेंट पर एनम है। तो कह रहा है find the population in two thousand one. तो अब दो हज़ार एक में क्या रही होगी, तो हम मान लेंगे दो हज़ार एक में हमारी पॉपुलेशन पी रही होगी, ठीक है। तो वही फार्मूला हम अप्लाई करेंगे और सॉल्व कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए आपका अमाउंट इतना दिया हुआ था फिफ्टी फोर थाउजेंड, टू हमें टू थाउजेंड वन की पॉपुलेशन निकालनी है, ठीक, कि उस समय क्या रही होगी, ठीक। अभी ये हमारा हो गया है अमाउंट, इसका मतलब हमारा अमाउंट हो गया है, प्रिंसिपल हमें निकालना है और हमारे पास rate of interest five percent per annum दिया है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन या ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में वन ऐड करेंगे, ट्वेंटी वन अपन में ट्वेंटी हो जाएगा। अब जब इसे हम सॉल्व करेंगे आगे तो हमें क्या मिल जाएगा, देखिए हम twenty sorry fifty four thousand है और यहाँ ट्वेंटी वन का मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन में और अपन में ट्वेंटी ट्वेंटी मल्टीप्लाई ट्वेंटी, तो यहाँ से हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ये ऊपर चला जाएगा और ये नीचे चला आएगा, तो हमें इतना मिल जाएगा पी की वैल्यू। अब यहाँ इसे सॉल्व कर देंगे, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखिए ये इनका जब हम मल्टीप्लाई करेंगे टू टू या फोर, फोर का मल्टीप्लाई हम इसमें कर देंगे और इसके आगे डबल जीरो आ जाएंगे, तो <clears throat> आपका जो, जो आएगा अप्रॉक्स में, मतलब डेसिमल में कटा है, और ट्वेंटी वन वन या ट्वेंटी वन में जब मल्टीप्लाई करेंगे फोर हंड्रेड फोर्टी वन मिलेगा। जब हम डिवाइड करेंगे तो अप्रॉक्स में हमारी जो वैल्यू है forty eight thousand nine hundred eighty आ जाएगी, ठीक है। अब सेकेंड क्वेश्चन में कहा है कि what would be its population in two thousand five, तो ये हमारी जो पॉपुलेशन टू थाउजेंड थ्री की है तो टू थाउजेंड फाइव में क्या हो जाएगी। तो अब हमारे पास जो है कि अमाउंट पूछा है, ठीक।
और जो टाइम ड्यूरेशन है वो हमारा टू इयर्स का हो जाएगा, क्योंकि हम 2003 में थे, अब 2005 की बात करेंगे तो थ्री टू फाइव हो जाएगा। तो फार्मूला वही हम अप्लाई करेंगे और यहाँ पे हम क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे वेरी इजीली। देखिए वही फार्मूला हमारे पास है, अमाउंट हमारे पास इतना हो चुका है, सॉरी प्रिंसिपल हो चुका है, अमाउंट हमें कैलकुलेट करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट वही है, पावर में टू है, सॉल्व करेंगे हमको इतना मिलेगा। ठीक, अब इसका जो है डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल कर देंगे। ठीक है, अब ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन में मल्टीप्लाई करेंगे फोर हंड्रेड फोर्टी वन मिलेगा, four hundred forty one multiply जब करेंगे हम फाइव हंड्रेड फोर्टी में और फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा fifty nine thousand five hundred thirty five. यही आपका पॉपुलेशन हो जाएगा टू थाउजेंड फाइव में। ठीक है, अभी क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हम क्वेश्चन नंबर इलेवन पे ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है कि in a laboratory the count of bacteria in a certain experiment was increasing at the rate of two point five percent per hour. मतलब कह रहा है कि एक लेबोरेटरी में ये काउंट किया गया कि एक एक्सपेरिमेंट के दौरान जो बढ़ने वाली जो बैक्टीरिया है दो दशमलव पाँच प्रतिशत प्रति घंटे की दर से बढ़ रही है। और तो हमें बैक्टीरिया फाइंड करना है, नंबर ऑफ बैक्टीरिया कितनी हो जाएगी after two hours if the count was initial initially five lakh six thousand. ठीक है, इस समय यदि जो हमारे पास बैक्टीरिया नंबर ऑफ बैक्टीरियाज है वो five lakh six six thousand है, तो ये हमारी प्रिंसिपल वैल्यू हो जाएगी। रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका दिया हुआ है two point five percent per annum और टाइम दिया हुआ है टू आवर्स। तो हम क्या कर लेंगे, यहाँ से अमाउंट कैलकुलेट कर लेंगे, वही हमारी वैल्यू हो जाएगी। बस वैल्यू फार्मूले वैल्यू रखना है one plus two point five upon में हंड्रेड, तो यहाँ पे हम टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव अपान में वन थाउजेंड हो जाएगा। और इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो फोर टाइम्स में फोर्टी हो जाएगा। तो जब फोर्टी वन या फोर्टी, फोर्टी में वन ऐड करेंगे फोर्टी वन अपान में फोर्टी हो जाएगा। अब इसके बाद इसका हम टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि पावर टू है, और इसके बाद सॉल्व जो करेंगे तो अप्रॉक्स में इसकी भी वैल्यू आ जाएगी हमको five lakh thirty one thousand six hundred sixteen point two five, इतना हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, इस तरीके से हमारा ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। A scooter was bought at forty two thousand, it was value decrease at the rate of eight percent per annum, find the find its value after one year. तो ये कह रहा है कि इसकी अवमूल्यन हो रहा है, मतलब कमी हो रहा है आठ परसेंट पर एनम के, एट परसेंट पर एनम की दर से, और इसकी जो अभी जो मूल्य है फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ है। तो ये हमारी प्रिंसिपल वैल्यू हो जाएगी। और जब हमारा घट घटता है, अवमूल्यन होता है, तो माइनस का फॉर्मूले में प्रयोग करते हैं, बाकी सारी चीज़ें हमारे लिए वही होती हैं। तो हम देख लेंगे यहाँ पे फार्मूला सेम लगाएंगे, केवल माइनस कर लेंगे।
यहाँ पे <clears throat> देखते हैं क्वेश्चन में। तो यहाँ पे जो हमारे पास प्रिंसिपल वैल्यू है, अभी वर्तमान जो कॉस्ट प्राइस है स्कूटर का वो फोर्टी टू थाउजेंड है। और उसके बाद जो हमारे पास
ठीक है तो यहाँ पे हमारे पास जो है rate of interest eight percent per annum था और टाइम वन ईयर था। तो हमने बताया जहाँ पे हमारे पास होता है वो मतलब जब कमी होती है तो हम माइनस कर लेते हैं, फार्मूला हमारे पास वही लगेगा। तो यहाँ पे देखिए आपका माइनस किया गया है, फार्मूला वही है आपके पास, यहाँ भी वही चीज़ सेम चीज़ है। और जब इसे हम फोर से कैंसिल करेंगे, फोर टू जा एट, फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, तो टू बाई ट्वेंटी फाइव मिलेगा, टू बाई ट्वेंटी फाइव मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आपका जो है प्लस का साइन दिया हुआ है, यहाँ भी आपके क्वेश्चन में सॉल्यूशन आपका गलत दिया हुआ है। तो आप लोग इसके सॉल्यूशन को मत देखिएगा, जो मैं करके दिखा रहा हूँ उसको आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जब यहाँ माइनस का साइन है तो ट्वेंटी फाइव वन या ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में टू जब माइनस होगा तो ट्वेंटी थ्री होगा। तो आपका यहाँ से जो बनेगा सॉल्यूशन फोर्टी टू थाउजेंड होगा, ठीक है। और इंटू कितना होगा, ट्वेंटी थ्री अपान में कितना होगा, ट्वेंटी फाइव होगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव से हम काटेंगे इसको, हंड्रेड फोर टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा। अब फोर का जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा four zero zero, four two जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन। अब सिक्सटीन हंड्रेड एट्टी का मल्टीप्लाई जब आप करेंगे ट्वेंटी थ्री में तो आपका जो फाइनली आंसर आएगा वो thirty six, thirty eight thousand six hundred forty. आपका यहाँ पे आंसर सही दिया हुआ है, लेकिन आपका यहाँ पे सॉल्यूशन गलत दिया हुआ है, क्योंकि आप जब यहाँ पे माइनस का साइन लगाएंगे, माइनस का साइन लगाएंगे यहाँ पे, तो आपका ट्वेंटी फाइव में से टू चला जाएगा तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री आएगा, इसलिए यहाँ से हमें ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। तो यही आपका रॉन्ग है। बाकी आपका जो यहाँ पे सॉल्यूशन करके आंसर ला दिया है, ये कैलकुलेशन इसका गलत है। यहाँ पे आपका ट्वेंटी थ्री अपान में ट्वेंटी फाइव रहेगा, तब जा करके आपका आंसर आएगा thirty eight thousand six hundred forty. तो आप ये सब चीज़ की ज़रूर ध्यान दें कि कैलकुलेशन आपको अपने से सारा चीज़ करना है, ये नहीं कि जो बुक में दिया है उसे ही आप छाप लें या जो आपको यूट्यूब में दिख रहा है वो भी वही सही हो। तो हर बुक्स में कुछ न कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, तो हमें अपने आप पे करना है कि क्या सही है क्या गलत है, इसलिए कैलकुलेशन हम अपने से करेंगे, देखेंगे। और जहाँ भी आप लोग को कोई भी डाउट लगे, प्रॉब्लम लगे, आप लोग हमसे ऑनलाइन क्लास में डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही। I love you, thank you, I love you, good day, have a nice day.